नमस्कार दोस्ते एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे चैनल तुश आर्ट में और इस वीडियो में मैं आपको बतागा कि मैंने किस तरह से लोगन के इस ड्राइंग को बनाया है सौफ पेश्टल्स की मदद से उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज मे मैंने description box में डाल दे हैं तो ज्यादा देर ना करते हुए चले शुरू करते हैं मैंने grid method का use किया है इसकी outline बनाने के लिए और जो soft pastel मैंने use किये हैं वो use किये हैं camel brand के जो की मेरे पास 20 shades में available है reference image के according जो grid के boxes मैंने बनाये हैं वो 2.7 cm horizontal और 2.7 cm vertical है यहाँ पर needed eraser की मदद से मैं grid की जो lines है उन्हें light कर रहा हूँ जिससे कि मुझे pastels apply करने में दिक्कट ना आए अब मैं pastels apply कर रहा हूँ आप side में reference image देख सकते हैं और yellow color को apply करते हुए मैंने उसके सर से शुरूआत की है मैं step by step आपको पूरा process बता दा रहूँगा कि कहां पर कौन सा color apply करना है और कैसे blend करना है soft pastels जो होते हैं वो एक तरह से chalk ही है color chalk जो कि हम लोग school वगर हमें use करते हैं blackboard में तो यह बहुत messy होते हैं इनको बहुत ध्यान से apply करना पड़ता है अगर जरा सा भी ध्यान हटा तो यह बहुत जल्दी गंदे हो जाते हैं और इनको blend करने का तरीका यही है कि इनको हम अपने finger से blend कर सकते हैं या फिर घर पर जो ear buds है उसके मदद से हम इन colors को blend कर सकते हैं यहाँ पर mask की detailing करने के लिए मैंने Faber Castle Polychromos के pencil color का use किया है क्योंकि soft pastels से हम लोग इतनी अच्छी detailing नहीं कर पाएंगे जो face पे fine detailing हैं उनके लिए मुझे pencil color का use करना पड़ेगा soft pastels से massive color apply कर सकता हूँ और उसके उपर मैं जो detailing कर रहा हूँ वो pencil color से कर रहा हूँ यहाँ पर मैंने white charcoal pencil का भी use किया है highlight करने के लिए क्योंकि कुछ fine details है जो की मुझे white charcoal का use करके ही करना पड़ेगा soft pastels के साथ pastel pencil का भी use कर सकते हैं बट मेरे पास अभी pastel pencil है नहीं तो मैं इसलिए fabric castle के polychromos का use कर रहा हूँ और वो बहुत अच्छे से इसके उपर opt हो जा रहे हैं दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि एक drawing बनाने में काफी मेहनत लगती है और एक sketch को बनाने में काफी time लगता है तो आप लोगों से request है कि प्लीज आप मेरे चांग को subscribe जुरूर करें और bell icon को जुरूर प्रेसे यहां पर आप देख सकते हैं कि मैंने ब्लू कलर के पेस्टल से जो हैंड है उसका बेस फिल कर दिया है और उसके बाद फिर मैंने वही pencil कलर का यूज करके उसके हैंड की जो detailing है वह करी है और इसमें मैंने white charcoal pencil का यूज किया है और उपर से मैंने white पेस्टल को अप्लाई किया है जिससे की highlights मिल सके मैंने दोस्तों इस वीडियो के लिए इतना ही मैं अभी यहां पर इसको finish करता हूं यह इसका part 1 है मैं बहुत जल्द इसका part 2 भी लेकर आऊँगा तब तक के लिए आप मेरे चैनल को subscribe करें और मुझे comment में ज़रूर बताए कि आपको मेरा यह drawing process कैसा लगा